Hello friend, welcome to my YouTube channel. Friend, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये Dell की power supply है। ये Dell optiplex के कई सारे मॉडल्स में यूज़ होता है, जैसे seven eighty, seven ninety, nine ninety, seven zero one zero, nine zero one zero, nine zero two zero, कई सारे मॉडल्स में ये यूज़ होता है। तो ये repair होने के लिए आया है, मेरे किसी यूट्यूब से सब्सक्राइबर ने भेजा हुआ है repair करने के लिए। तो वो पूरा वीडियो देखिए बिना स्किप किए हुए। तो इसको मैं बताऊंगा कि इसमें किस टाइप का फॉल्ट है और इसको repair कैसे करेंगे। तो आप सीख पाएंगे कि अगर आपके पास इस टाइप की SMPS आती है तो उसको repair कैसे करना है। अगर आपको भी कोई सा भी power supply चाहिए, एच पी Dell का कोई सी भी ब्रांडेड सप्लाई चाहिए, तो मैंने नंबर दिया हुआ है, आप उस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या repair के लिए आप हमें भेज सकते हैं। तो चलिए पावर लगाकर एक बार चेक कर लेते हैं कि इसमें आउटपुट में कुछ वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। और यहाँ एक बार इस, देखिए स्विच लगा हुआ है, इसको प्रेस करके भी आप चेक कर सकते हैं। अगर ये ओके रहता है तो ये यहाँ पे लाइट लगी है, ग्लो होता है। तो इसमें वो ग्लो नहीं हो रहा है, इसका मतलब कि आउटपुट नहीं आ रहा है, ऑन नहीं हो रहा है। तो कई बार आ, स्विच स्विच भी ख़राब होता है, तो इसलिए हम वोल्टेज चेक कर लेंगे। तो एक प्रोब हम ग्राउंड दे देंगे और दूसरे से five four point eight volt P S on check कर लेंगे और भी देख लेंगे कि कोई वोल्टेज आ रहा है नहीं। किसी किसी में बारह वोल्ट अब जो नई सप्लाई आ रही है उनमें आता है, तो इसमें कोई सप्लाई हमें नहीं मिल रहा है आउटपुट में। तो इसका मतलब ये है कि हमें इनपुट में हमारे प्रॉब्लम है इस power supply में। हो सकता है शॉर्टिंग हो या कुछ और भी प्रॉब्लम हो। तो ये जब तक हम ओपन नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलेगा। और यहाँ से देखिए पावर ग्लो भी नहीं हुआ, तो इसलिए इनपुट का ही मैक्सिमम चांस है 99% की इनपुट में प्रॉब्लम है। तो इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद प्रॉपर हम चेक करेंगे कि इसमें ख़राब क्या है। और हमारे चैनल पर आप अगर नए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और हम आपके लिए बहुत सारी वीडियो रिपेयरिंग की, एलसीडी एलईडी मॉनिटर की और power supply की और लैपटॉप्स की लाते रहते हैं। और कोई सा भी पार्ट चाहिए, मॉनिटर का भी पार्ट हमारे पास अवेलेबल होता है तो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, आप व्हाट्सएप पर क्वेरी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने ओपन कर लिया है। तो ये थोड़ा सा ब्रांडेड है और एसएमडी पार्ट्स भी लगे हैं और ये डुअल लेयर PC है ये, क्योंकि देखने से पता चल जा रहा है। तो ये देखिए फ़िल्टर कैपेसिटर है, ये काफ़ी बड़ा लगा हुआ है फ़िल्टर कैपेसिटर। और यहाँ पर देखिए ये फ्यूज़ लगा हुआ है यहाँ पर और ये ब्रिज डायोड है। एक बार फिजिकली चेक कर लें, मॉसफेट लगा लगा हुआ है। और इधर देखिए इनपुट सेक्शन है इस साइड में और ये ट्रांसफार्मर के इधर आउटपुट सेक्शन है। तो ये आपको पता होना चाहिए, इनपुट और आउटपुट दोनों पता होना चाहिए किधर हमें चेक करना है। तो ये पूरा आउटपुट है और इस साइड का जिधर कैपेसिटर आपको फिल्टर मिलेगा वो इनपुट है। इस तरह से यहाँ देखिए एक आईसी लगी है, टी एन वाई आईसी लगी है ये यहाँ पर, ये देखिए अब दिख रहा होगा आपको, ये आईसी लगी हुई है। तो ये भी इनपुट में ही लगा हुआ है। तो ये जिसमें लगा होता है मैक्सिमम ख़राब होता है। अब इसमें हम चेक करेंगे पूरा, जब पीसीबी बाहर निकालेंगे तब हमें पता चलेगा कि ये ख़राब है या सही है। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। तो इसमें देखिए चेक करने के लिए सबसे सही तरीका है कि आ, फ्यू आ, सबसे पहले फ्यूज़ चेक करें, फिर अगर फ्यूज़ ओके है तो ब्रिज डायोड चेक करें। अब ब्रिज डायोड तो ख़राब नहीं होगा, अगर फ्यूज़ ओके है तो शॉर्टिंग नहीं रहता है। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने पीसीबी को पूरा बाहर निकाल लिया है। अब हम करेंगे इसको प्रॉपर चेक। और फिजिकली हमने देख लिया है, पीछे से कुछ शॉर्ट नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पर हम फ्यूज़ चेक कर लेंगे। ये देखिए फ्यूज़ ओके है हमारा, फ्यूज़ नहीं ख़राब है। और अब उसके बाद ये ब्रिज डायोड है, ये देखिए ब्रिज डायोड भी ठीक है, शॉर्ट नहीं है। अब ब्रिज डायोड के बाद ये फिल्टर कैपेसिटर है। तो अब इसमें फ्यूज़ ओके है तो इसका मतलब शॉर्टिंग नहीं होगी। तो इस कंडीशन में अब हमें ये चेक करना है कि मॉसफेट ओपन नहीं है और मॉसफेट शॉर्ट तो नहीं है। अब ये हम अब ये T N Y I C जो लगा है वो चेक करेंगे, वो ख़राब है या नहीं ख़राब है। तो ये हमें कंफर्म करना है। अब इसका एक साइड का सारा ग्राउंड रहता है, एक पिन सप्लाई की रहती है और एक आउटपुट रहता है, एक एक पे पल्स आता है फीडबैक के लिए। तो ये सेवन पिन की आईसी है।
तो ये शॉर्ट शॉर्ट नहीं है। और इसको ट्रैक करने के लिए फ़िल्टर के पॉजिटिव से आप डायरेक्ट जो एक पिन का गैप रहता है, जो एक पिन सबसे अलग है, एक नंबर उस पर आप कंटिन्यूटी डायरेक्ट आपको मिलेगी। फ़िल्टर कैपेसिटर के देखिए, फ़िल्टर कैपेसिटर के पॉजिटिव से अगर आपको दिख पा रहा होगा तो वहाँ पर डायरेक्ट कंटिन्यूटी मिलनी चाहिए, जो एक पिन गैप होगा जहाँ पे। आप देखेंगे एक साइड में चार पिन, एक साइड में तीन पिन, तीन पिन जिधर है उधर एक पिन थोड़ा सा दूर होगा, बीच में एक पिन नहीं होगी। तो जो दूर है एक पिन, दो पिन पास पास होगी, एक पिन जो दूर है उस पर और फिल्टर कैपेसिटर के पॉजिटिव पे कंटी कंटिन्यूटी आएगा आपका, लेकिन इसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब बीच में ओपन है ट्रैक कहीं ना कहीं कंपोनेंट, तो इस पर सप्लाई नहीं आ रहा है। जो फिल्टर कैपेसिटर पे सप्लाई आता है सेम वही सप्लाई ढाई सौ से साढ़े तीन सौ वोल्ट इस आईसी पर भी आता है। तो अब यहाँ से हम बैक ट्रेस करेंगे, क्योंकि इसमें एसएमडी कंपोनेंट लगा है, डुअल लेयर, और किसी किसी में आ, बड़ी वाली रेजिस्टेंस लगी है, इसमें एसएमडी रेजिस्टेंस सारी लगी हैं। तो अब यहाँ से देखिए यहाँ तक कंटिन्यूटी आ रहा है, ये देखिए यहाँ तक, यहाँ से कंटिन्यूटी आ रहा है यहाँ तक। अब ये आपको एक रेजिस्टेंस दिख रहा होगा। अब जब उस साइड से हम चेक कर रहे हैं, अब ये नहीं आ रहा है, बीच में एक रेजिस्टेंस है। अब यहाँ कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये रेजिस्टेंस ओपन है। ये देखिए अब इधर से कंटिन्यूटी आ रहा है कैपेसिटर की तरफ से। अब ये रेजिस्टेंस जब हम चेक कर रहे हैं तो ये ओपन है और ये रेजिस्टेंस टेन ओम की है, तो इसका मतलब कंटिन्यूटी आना चाहिए टेन ओम की रेजिस्टेंस पे। ये एस एम डी रेजिस्टेंस है, ये देखिए ये थोड़ा सा चौड़ा सा दिख रहा होगा आपको। तो अब हम इसको आई आईसी निकालेंगे। अगर आपकी रेजिस्टेंस ख़राब है तो आईसी ज़रूर चेंज करें, क्योंकि आईसी ख़राब होता है वो रेजिस्टेंस प्रोटेक्शन के लिए लगा है एज ए फ्यूजेबल, तो तभी वो रेजिस्टेंस ख़राब होता है। अगर रेजिस्टेंस लगाएंगे मैक्सिमम 90% चांस है कि वो फिर बर्न हो जाएगा, तो इसलिए आईसी बदल दें। आईसी बदल के फिर रेजिस्टेंस चेंज करें तो 100% आपका power supply repair हो जाएगा। तो मेरे पास न्यू आईसी है T N Y two seventy eight, two eighty, two seventy nine, कोई सा भी लगा सकते हैं। अगर सेवेंटी एट लगा है सेवेंटी नाइन लगाएं, सेवेंटी एट्टी लगाएं, और सेवेंटी एट्टी लगा है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी एट कुछ भी लगाएं। थोड़ा सा वाटेज ऊपर ऊपर नीचे होते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये आईसी लगा दिया है, डुअल लेयर है इसलिए हॉट गन से इजीली निकल जाता है। अदरवाइज़ हम इससे सोल्डरिंग आयरन से निकाल देते आईसी को। अब उसके बाद हम ये देखिए लगा दिया है। अब हम रेजिस्टेंस को चेंज करेंगे। ये जो टेन ओम की रेजिस्टेंस है, हमारे पास एस एम डी रेजिस्टेंस है नहीं, तो हम आ, कोई सी भी टेन से ट्वेंटी ओम की रेजिस्टेंस लगा सकते हैं आप। थर्टी ओम तक में भी चल जाएगा। Fusible as a fusible resistance है वो, ज़्यादा ओम की ना लगाएं। Ten, five ohm, ten ohm, twenty ohm कोई सी भी लगा सकते हैं। ये देखिए ये रेजिस्टेंस है, ये बर्न है, आप ये दिख नहीं पा रहा होगा क्लियर, लेकिन ये बीच में जला भी हुआ है। तो आप ट्रैक करेंगे, अगर जला भी नहीं रहेगा तो आपको पता चल जाएगा। फिल्टर कैपेसिटर से कंटिन्यू, बिल्कुल कंटिन्यूटी आना चाहिए। तो ये देखिए मैंने ये नॉर्मल रेजिस्टेंस लिया हुआ है, तो उसकी जगह पे लगा दूंगा। ये अब ये थोड़ा सा ध्यान से लगाना होगा कहीं कि किसी और ट्रैक में शॉर्ट ना हो, बिल्कुल उसी ट्रैक पे हम लगा देंगे कोई ये रेजिस्टेंस एज ए फ्यूजेबल ये भी मैंने ट्वेंटी ओम का लगाया हुआ है। और उसके बाद हम पूरा प्रॉपर चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको इससे कुछ सीखने को मिल रहा होगा कि कैसे डायग्नोस करते हैं। और अगर आप नहीं भी repair कर पाते हैं, अगर आप एंड यूज़र हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, और अगर आपको पूरी सप्लाई ही चाहिए तो तब भी कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। अभी यहाँ पर देखिए, ये देखिए पूरी कंटिन्यूटी आ रही है। जब यहाँ से आप फिल्टर कैपेसिटर से चेक करेंगे तब भी पूरी कंटिन्यूटी आपको मिलेगी। ये देखिए इस तरह से पिन नंबर एक से अब वहाँ तक पूरी कंटिन्यूटी आपको बराबर आ रहा है। तो इस तरह से आना चाहिए। तो ये अब हमारा रेडी है। थोड़ा सा इसको क्लीन करके उसके बाद हम चेक करेंगे। तो अगर आ, कुछ नहीं आ रहा है तो इसमें यही प्रॉब्लम होती है। अगर लोड का इशू है, आ, आपका desktop एक बार आ, चल के बंद हो जा रहा है, तो उस केस में हमें आउटपुट देखना होता है, या फिज़िकली देख लें कोई कैपेसिटर फूला तो नहीं है, या आउटपुट में लो वैल्यू की रजिस्टेंस देख लें, मॉसफेट देख लें, ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी। तो मैक्सिमम चांस रहता है कि आउटपुट में ही प्रॉब्लम होगी। तो अब हम एक बार ऐसे ही चेक कर लेते हैं बाहर ही कि हमारा ए, ऑन हुआ, वोल्टेज आया या नहीं आया। तो उसके बाद फिर पैक करेंगे, क्योंकि अगर नहीं हुआ होगा तो फिर हम एक बार स्विच से ही देख लेते हैं। ये देखिए ग्लो हो गया एलईडी, तो इसका मतलब ये ऑन हो गया। पहले ये हम प्रेस करते थे तो ऑन नहीं होता था। तो अब एक बार वोल्टेज चेक कर लेंगे, वोल्टेज आया या नहीं आया। उसके बाद श्योर हो जाएगा कि ये repair हो चुका है कि नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ हमें आउटपुट में कुछ भी नहीं मिलता था। ये देखिए साढ़े चार वोल्ट के आसपास आ रहा है, फोर पॉइंट एट वोल्ट आना चाहिए, तो ये भी सही है, थोड़ा सा टॉलरेंस रहता है मल्टीमीटर से। तो ये देखिए ट्वेल्व वोल्ट भी आ रहा है। तो ये हमारी SMPS ready हो गई है, अब इसको हम पैक कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा कि किस तरह से repair करना है हमें। अगर आपको इस टाइप का फॉल्ट मिले ब्रांडेड SMPS में, इसी टाइप का मैक्सिमम फॉल्ट मिलता है आप हमें। आपने और भी वीडियोस देखी होंगी मेरी, तो ज़्यादातर इसी टाइप का फॉल्ट मिलता है। और अब सारी वोल्टेज चेक करने के लिए ग्रीन और ब्लैक वायर को शॉर्ट करके हम ये बारह वोल्टेज जो सीपीयू को सप्लाई जाता है वो भी हम चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए बारह वोल्ट बिल्कुल प्रॉपर आ रहा है जो हम सीपीयू को सप्लाई देते हैं। तो अब ये देखिए यहाँ से ये जो एलईडी है, जब हमने शॉर्ट करके ऑन किया सप्लाई को, तो वो भी बिल्कुल प्रॉपर ग्लो हो रहा है। तो इसका मतलब सारी वोल्टेज बन गई है और ये SMPS repair हो चुका है। तो अब हमें इसको कुछ नहीं करना है, तो इसको पैक करके सीधा कस्टमर को दे देना है, क्योंकि इसमें फॉल्ट मिल भी चुका है। अब ऐसा डाउट नहीं है कि लोड की प्रॉब्लम आएगी या रिस्टार्ट।